हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे kaddu se paneer. फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी लगता है और आप बता ही नहीं सकते कि ये कद्दू का पनीर है। और मेरे हस्बैंड तो पता क्या कह रहे हैं कि कद्दू की तो किस्मत ही बदल दी तुमने। फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी लगता है, इसको बनाना भी कोई इतना भारी काम नहीं है, बहुत इजी है। तो हमने इसको काट लिया है ऐसे पीसेस में और इसके बिया निकाल लेंगे हम। वैसे भी कोई सब्ज़ी बनाते हैं तो उसके बिया निकाल ही लेते हैं। अब इसको छील लेंगे ऊपर से अच्छे से, थोड़ा मोटा बक्कल उतार के हम इसका छीलेंगे ताकि इसमें जो है एक हरा पन्ना आए। तो फ्रेंड्स हम इसको सभी को मैंने छील लिया है और अब हम इसको काट लेंगे। आप कोई सी भी शेप में इसको काट सकते हैं, बस थोड़े टुकड़े छोटे छोटे होने चाहिए क्योंकि हमें पीसना ही तो है। तो हम इसको मिक्सर जार ले लेंगे और यहाँ पे हम पीस लेंगे इसको और इसमें डाल देंगे दही। तो यहाँ पे मैं दो टेबल स्पून दही डाल रही हूँ। दही थोड़ा गाढ़ा होना चाहिए, घर का जमा हो तो ज़्यादा बेहतर है, वैसे गाढ़ा दही भी चल जाएगा, दुकान का जो गाढ़ा दही होता है वही। तो फ्रेंड्स ये मैंने पीस पीस लिया है अच्छे से और इसमें बिल्कुल भी टुकड़े नहीं होने चाहिए। और अब हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसमें डाल देंगे हम अब चावल का आटा। तो फ्रेंड्स या आप इसमें मैदा भी डाल सकते हैं या फिर खाली चावल का आटा डाल सकते हैं या मैदा मैदा। और आपके पास अगर चावल का आटा नहीं है तो कॉर्नफ्लोर डाल सकते हैं। अगर कॉर्नफ्लोर भी नहीं है तो चावल को पीसो और डाल दो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने चावल का आटा ले लिया है दो चम्मच और दो चम्मच मैदा डाल दिया है और आधा टेबल स्पून नमक डाल दिया है और चुटकी भर हमने इसमें सोडा डाल दिया है। थोड़ा सा स्पॉन्जी सा बन जाएगा जैसा पनीर बनता है सोडे की वजह से। अब हम इस ये हमने दो प्याज़ें ले ली हैं और दो टमाटर ले ली हैं और इसको हम ऐसे कट मार देंगे इसमें ताकि ये अंदर से भी पक जाए अच्छे से। तो फ्रेंड्स हमने इसमें सभी में कट लगा दिए हैं, ये देखिए, बस हमें इसमें कट ही लगाने हैं। अब हम इसमें ये कर लेंगे एक बाउल में, क्योंकि हमें बाउल में ही चाहिए ये। ये हम यहाँ पे एक बाउल ले लेंगे, थोड़ा छोटा ही बाउल लें, ज़्यादा बड़ा बाउल ना लें क्योंकि हमें इसको कढ़ाई में रखना है। अब यहाँ पे ले ली है मैंने दस से बारह लहसुन की कलियाँ, एक ले ली है बड़ी इलायची, तीन ले ली है हरी इलायची और यहाँ पे ले लिया मैंने दो से तीन लौंगे और आठ से दस काली मिर्चें। ये देखिए आठ से दस मैंने ये काली मिर्चें ले ली हैं, जिसको सियाह मिर्च भी बोलते हैं कहीं कहीं। मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिख के बताना कि आपके यहाँ क्या बोलते हैं। और मैंने चार मिर्चें ले ली हैं और आधा इंच ले लिया है यहाँ पे मैंने दालचीनी का टुकड़ा। अब हम इसमें डाल देंगे पानी, कम से कम आधा गिलास के करीब हम इसमें पानी डाल देंगे क्योंकि टमाटर तो खुद ही पानी छोड़ता है। अब हम यहाँ पे मैंने प्लेट ले ली है, उसमें लगा लिया है मैंने रिफाइंड रिफाइंड ऑयल जो होता है वही ग्रीस कर लिया है। इसको हम फैला देंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने अच्छे से फैला दिया है ताकि इसके स्क्वायर शेप आए, मतलब चिकनापन सा आ जाए।
अब यहाँ पे ले ली मैंने कढ़ाई, उसमें डाल दिया है मैंने पानी, एक से डेढ़ गिलास पानी डाल दिया था नीचे। फिर उसके ऊपर मैंने कटोरा रख दिया। अब इसके ऊपर हमने ये रख दिया है प्लेट, जो हमने प्लेट रखी थी। अब इसमें हम ऐसा ढक्कन ढकेंगे जो बिल्कुल कवर हो जाए और टच भी नहीं होना चाहिए प्लेट से, वरना तो जब फूलेगा तो ये टच हो जाएगा तो सही से बन नहीं पाएगा। तो फ्रेंड्स हम देख लेते हैं, यहाँ पे मुझे सात से आठ मिनट हो गए हैं इसको पकाते हुए। अभी ये पक्का नहीं है और हमारे टमाटर गल के रेडी हो गए हैं। ये देखिए अच्छे से टमाटर बढ़िया से हो गए हैं। ये देखिए इनका अब छिक्कल आराम से उतर जाएगा। अब हम यहाँ पे ले लेंगे एक कटोरी या फिर आप कुछ भी रख सकते हैं ऐसी चीज़ जो कि थोड़ी सी ऊंची हो, यानी कि स्टीम बन जाए इसमें। अब हम इसको पाँच मिनट के लिए और पका लेंगे। तो फ्रेंड्स अभी इतने वहाँ पे वो पक रहा है, इतने हम इसे छील लेते हैं। सारी चीज़ों को हमने प्लेट में रख लिया है, अब इसे छील लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स हमारे दोनों टमाटर छिल गए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे मिक्सर में, हमें ये सभी चीज़ों को काट काट के इसको हमें पीस लेना है। फ्रेंड्स ये मसाला बहुत ही टेस्टी लगता है। इसको ये ना सोचे कि बस ऐसे ही पीस लेते हैं, मतलब इसको स्टीम ना करें, पीस लेते हैं। तो स्टीम होने की वजह से बहुत ही बढ़िया लगता है। अब हम इसको पीस लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स मैंने पीस लिया अच्छे से, बहुत बढ़िया से। उसमें खुशबू भी बहुत ही प्यारी आ रही है। जो मिर्चें हमने स्टीम करी है ना वो बहुत बढ़िया आ रही है खुशबू। और यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड्स मेरा अच्छे से ये बन गया है पनीर। अब हम इसको ठंडा होने के लिए मैं फ्रिज में रख दूँगी ताकि थोड़ा जल्दी से हो जाए। और ये देखिए फ्रेंड्स इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं बचा है। मैंने यहाँ पे दूसरी कढ़ाई ले ली है, इसमें डाल दिया मैंने एक टेबल स्पून भर के, बड़ा वाला जो भर के होता है उसमें तेल डाल दिया। अब डाल दिया है ज़ीरा और लाल मिर्चें। अब हम यहाँ पे जो हमने मसाला पीस के रखा था वही हम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से भून लेंगे। कम से कम दो से तीन मिनट तक के चला चला के हम इसको भून लेना है। ये देखिए बढ़िया से हमारा भुन गया है। अब हम इसको बंद करके रख देंगे। ये देखिए कितना बढ़िया से हमारा अभी मसाला ही भुना है। अब इसमें ड्राई मसाले डालेंगे हम। तो ये देखिए फ्रेंड्स बढ़िया से यहाँ पे मैंने डाल दिया एक टेबल स्पून हल्दी, आधा टेबल स्पून हल्दी, एक टेबल स्पून मिर्चें और डेढ़ टेबल स्पून मैंने धनिया डाला है इसमें। अब इसमें डाल देंगे हम मलाई, या आप दही भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने मलाई डाली है और बाद में मैं इसमें दही डालूंगी ताकि इसमें एक खट्टापन भी आ जाए। तो ये देखिए अब मेरा भुन के रेडी हो गया होगा। ये देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया से ये भुन गया है।
अब इसमें हम डाल देंगे पानी। पानी आप अपनी ग्रेवी के हिसाब से रख लें, जितना भी आपको पसंद है। मुझे ज़्यादातर हर मसाले में गाढ़ी ही ग्रेवी अच्छी लगती है, ज़्यादा पतली अच्छी नहीं लगती है। तो फ्रेंड्स मैंने ये ये देखिए कितना बढ़िया मेरा पनीर बनके रेडी हुआ है, बिल्कुल ठंडा हो गया है। अभी थोड़ा थोड़ा सा गर्म है तो मुझे जल्दी था क्योंकि मेरा मसाला भुन चुका था। तो फ्रेंड्स अगर हम इसको बिल्कुल ठंडा करके काटेंगे तो ये बिल्कुल नहीं चिपकेगा। ये देखिए कितने बढ़िया से कट भी रहा है। अभी मैं दिखाती हूँ आपको सारा काट करके। ये देखिए कितने बढ़िया इसके पीस बन के रेडी हुए हैं, है ना, बिल्कुल पनीर है। और फ्रेंड्स खाने में भी बिल्कुल पनीर ही लग रहा है, बिल्कुल लगता ही नहीं है कि पनीर नहीं है। तो ये देखिए मैंने स्क्वायर शेप में काट लिए हैं, आप कोई सी भी शेप में काट सकते हैं, ट्रायंगल हो कुछ भी हो। तो फ्रेंड्स मेरा ये पनीर का मसाला भी अच्छे से पक गया है। अब हम इसमें एक एक करके ये पनीर डाल देंगे, बट उससे पहले हम थोड़ा सा इसको देख लेते हैं कि मतलब आ रहा है या नहीं आ रहा है, अच्छे से भुना है या नहीं भुना है। तो मैंने यहाँ पे नमक डाल दिया था और कसूरी मेथी और दही इसी टाइम पे डाली थी मैंने बंद करके। फ्रेंड्स मेरा कैमरा बंद हो गया था। अब यहाँ पे हमने ये डाल देने हैं स्क्वायर, अपने पनीर डाल देना है अच्छे से। ये देखिए। और फ्रेंड्स आप ये सोच रहे होंगे कि ये पीला पीला क्यों लग रहा है इसका मसाला, तो फ्रेंड्स ये लाइट की वजह से लग रहा है, मेरे पास लाइट ही पीली है इसलिए लग रहा है। अभी मैं आपको दिखाती हूँ लाइट बंद करके। ये देखिए फ्रेंड्स बढ़िया से मेरा पनीर बनके रेडी हो गया है। फ्रेंड्स बिल्कुल भी आप ये बता ही नहीं सकते कि कद्दू का पनीर बना हुआ है। और हमें इसको बिल्कुल हाथ हल्के हाथों से चलाना है, यानी कि घोट देना है। और अब यहाँ पे मैंने धनिया काट के रख लिया था, उसको हम डाल देंगे अच्छे से। और ये देखिए फ्रेंड्स मेरा पनीर बन के रेडी हो गया है। और अभी मैं आपको दिखाती हूँ ये ढक के, फिर उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कितना बढ़िया से पनीर बन के रेडी हुआ है। और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि लाइट बंद करके कितना बढ़िया लग रहा है। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितने बढ़िया से मेरा पनीर बन गया है। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक और कमेंट ज़रूर करें। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है मेरा पनीर। फ्रेंड्स वो लाइट की वजह से बहुत पीला पीला लगता है, इसीलिए।